सो हेलो एवरीवन, MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे, आपके अपने स्टेट में नर्सिंग के फॉर्म निकल चुके हैं 2024 वालों के लिए। हमने आपको पहले बता दिया था कि लास्ट अप्रैल तक आपको फॉर्म देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर ये कौन से स्टेट के निकले हैं, कौन से यूनिवर्सिटी के फॉर्म यहाँ पर निकले हैं। सो देखिए, नोटिफिकेशन में साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि आपके उत्तर प्रदेश में बीएससी नर्सिंग के फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। सो उत्तर प्रदेश में फॉर्म कौन-कौन भर सकता है, एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है, फॉर्म का फीस क्या रहने वाला है, इसके अलावा एडमिट कार्ड कब तक आपको मिलेगा, आपका एग्जाम कब होगा, डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट क्या-क्या रहने वाली है फॉर्म भरने के लिए, ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। सो उत्तर प्रदेश में बीएससी नर्सिंग के फॉर्म निकल चुके हैं। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर जीएनएम के फॉर्म कब से भरे जाएंगे, एएनएम के फॉर्म कब से भरे जाएंगे, तो उसका भी जिक्र इस वीडियो में हम करेंगे। सो पहले तो लाइक कर दो। ये अटल बिहारी वाजपेयी जो मेडिकल यूनिवर्सिटी है आपके उत्तर प्रदेश में, उसकी तरफ से ये नोटिफिकेशन आ चुका है और इस वीडियो में लाइव प्रूफ में आपको फॉर्म भर के भी दिखाने वाला हूँ। बहुत ही बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए आ चुकी है। सो ये टाइम टेबल देख लो, एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट 25 अप्रैल 2024, यानी कि आज से स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट यानी कि फॉर्म कब तक भरे जाएंगे, 29 यानी कि 19 मई 2024 तक इसका लास्ट डेट रहने वाला है। एडमिट कार्ड कब आपको मिलेगा, 5 जून 2024 को एडमिट कार्ड आपको मिलेगा। एंट्रेंस एग्जाम कब होगा, वो होगा आपका 14 जून 2024 को। अब यहाँ पर जो एग्जाम होगा वह कौन सी लैंग्वेज में होने वाला है, कितने क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, उसका भी अपडेट यहाँ पर आ चुका है। ये देखिए पूरा अपडेट यहाँ पर मेंशन उन्होंने कर दिया है। ये फुल नोटिफिकेशन आपके लिए हाजिर है। ये देखिए, तो चलिए एग्जाम का पैटर्न मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे सर इस बार एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है, तैयारी कैसे हमको करनी है। तो देखिए पूरा नोट्स हमने बना के तैयार कर रखे हैं और वो आपको कैसे मिलेगा, बुक्स कैसे मिलेगी, LIVE CLASS कैसे मिलेगी, वो भी हम आपको बताएंगे। 14 जून को आपका एग्जाम है, सुबह 11 बजे से दिन के 2:20 तक आपका फ्री हो जाएगा। 200 मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। और यहाँ पर पेपर आपका ऑफलाइन होगा, यानी कि पेन पेपर मोड पे। और सबसे बड़ी खुशी की बात है कि पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आने वाला है। क्या बात है। और यहाँ पर देखो कितने क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। UP BS nursing entrance exam में 200 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा। और सबसे बड़ी खुशी है कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाला। टोटल पेपर आपका 200 नंबर का रहेगा। और यहाँ पर देखो मीडियम ऑफ एग्जाम इंग्लिश और हिंदी दोनों में होने वाला है। अब यहाँ पर सिलेबस क्या रहने वाला है, यानी कि किन किन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर नर्सिंग एप्टीट्यूड से, फिजिक्स से, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश, इन सब्जेक्टों से क्वेश्चन आपके बनेंगे। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर इसका फॉर्म कौन-कौन फिलअप कर सकता है। देखिए, जिन्होंने टेन प्लस टू, दसवीं बारहवीं पास आउट किया हुआ है या फिर अभी एग्ज़ाम दिया है ट्वेल्थ का, और आपके सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश है आपके ट्वेल्थ में, तो आप फॉर्म भर सकते हो। और आपका जो एज है वो 31 दिसंबर 2024 तक 17 साल हो जाना चाहिए। कैलकुलेट कर लेना अभी कि दिसंबर 2024 तक आपका उम्र कितना हो रहा है। अगर 17 साल में कम पड़ रहा है तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है। अगर कंप्लीट हो रहा है कि हाँ 17 साल के हो जाएंगे दिसंबर 2024 तक, तो आप भर सकते हो। अब यहाँ पर देखो कितना परसेंटेज आपके होना चाहिए ट्वेल्थ में, तो मिनिमम आपके 45 परसेंटेज होना चाहिए ट्वेल्थ में, तो आप ये फॉर्म भर पाओगे। तो ये यहाँ पे योग्यता रहने वाली है। अब जान लेते कि फॉर्म का फीस क्या रहने वाला है। ये लीजिए, ये आपके लिए फॉर्म का फीस कैटेगरी वाइज। अगर आप जनरल ओबीसी कैटेगरी में आते हो तो आपके लिए तीन हजार रुपये फीस लगने वाली है फॉर्म की। कितनी? तीन हजार, थ्री थाउजेंड। अगर आप S C S T category में आते हो, पी डब्ल्यू डी कैटेगरी में आते हो, तो आपका फीस लगेगा मात्र दो हजार, टू थाउजेंड आपका फीस लगने वाला है फॉर्म भरने का। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर हमारे एग्ज़ाम के सेंटर कहाँ पे रहेंगे, तो उसका भी लिस्ट यहाँ पे आ चुका है। ये देखिए, आपके जो सेंटर रहेंगे वो आगरा, अलीगढ़, अयोध्या, आजमगढ़, बरेली, बस्ती, है ना। ये यहाँ पर आप देख लो, टोटल नाइनटीन, उन्नीस आपके एग्ज़ाम सेंटर रहने वाले हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम के। और फॉर्म कैसे आपको भरना है घर बैठे, देखो आप रजिस्ट्रेशन इसका घर बैठे आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। इसका प्रोसीजर अभी आपको दिखाएंगे। और कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी शामिल है, एक तो आपका अटल बिहारी हो गया, ठीक है, एक इसमें S G P G I Lucknow हो गया, के जी एम यू हो गया, R M L I M S हो गया, U P U M S हो गया, एल एल आर एम हो गया। इतनी सारी यूनिवर्सिटी आपके इसमें शामिल रहने वाली है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि आपके लिए चार से पाँच यहाँ पर यूनिवर्सिटी इसमें शामिल है। और यहाँ पर फॉर्म भर के अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस वेबसाइट से फॉर्म आपको भरना होगा, है ना। ये आज 25 अप्रैल से स्टार्ट हो गए और लिंक एक्टिवेट हो चुका है। बट फॉर्म भरने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि तैयारी कैसे करनी है। एक तो देखो, अगर आप फ्री में करना चाहते हो ना तो उसका भी ऑप्शन है, और एक दूसरा ऑप्शन है पेड वाला। दोनों ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूँ, फ्री में तो कैसे करनी है और पेड में आपको कैसे करनी है। देखो, फ्री के लिए तो सिंपल सी बात है कि मोबाइल सबके पास है और मोबाइल में यूट्यूब, यूट्यूब खोल के आप बस JK LOAN JOB सर्च कर लो, JK LOAN JOB ये चैनल, ये लोगो देख लो आप। यहाँ पर आपको रोजाना फ्री में प्रैक्टिस क्वेश्चन अवेलेबल होते रहते हैं। देखो आप, बहुत सारे विद्यार्थी यहाँ से तैयारी कर रहे हैं, एम सी क्यूज वगैरह, है ना, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायो के, old question paper, vitamin hormone के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ह्यूमन डिजीज़ के क्वेश्चन, ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिलते रहते हैं JK LOAN JOB channel पे। तो फ्री में तैयारी यहाँ से आप कर सकते हो। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर हमको तो नोट्स भी लेना है, हमको तो पीडीएफ भी चाहिए, हमको तो बुक्स भी चाहिए, हमको तो LIVE CLASS भी चाहिए। तो फिर MKS ACADEMY APP आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, लिंक इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस प्रकार का ऐप ओपन हो जाएगा और जैसे आप नीचे स्क्रॉल करते हो ना तो होम का, बैच का, स्टोर का ऑप्शन आपको दिखाई देता है। तो आपको स्टोर पे सिंपली क्लिक करना है और आपको ऊपर ही ऊपर दिख जाएगा बी एस नर्सिंग का ये वाला कोर्स, शानदार वाला, ठीक है। इस पर क्लिक करके नीचे I am interested का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको व्हाट्सएप पे या फिर आपके टेक्स्ट मैसेज पे आपको लिंक मिल जाएगा। वहाँ से पेमेंट करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हो और LIVE CLASS, recorded class, notes, practice question सब आप आ सकते हो। फिर भी कोई प्रोसीजर आपको समझ में नहीं आता है तो ये देखिए, ये हमारे हेल्पलाइन नंबर है eight three zero two one zero double five five eight. इन पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो, जो भी आपकी इंक्वायरी है ना वो व्हाट्सअप पे मेंशन कर सकते हो।
सो तैयारी का बंदोबस्त तो हमने कर दिया, ठीक। अब बात आती है फॉर्म भरने की। तो फॉर्म देखो, फॉर्म भरना है तो गूगल पे आना है और ये आपको टाइप कर देना है, ठीक है। नोट डाउन कर लो, A B V M U C E T दो हज़ार चौबीस डॉट कॉम डॉट इन। तो टॉप पे आपको ये वेबसाइट दिख जाएगी अटल बिहारी वाली, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे देखो आप, ये ऊपर ही ऊपर आपको दिख जाएगा सी एन ई टी दो हज़ार चौबीस B S nursing four year information browser यहाँ पर दिख जाएगा। नीचे आपको दिख जाएगा रजिस्टर का ऑप्शन, तो यहाँ से आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। तो ये लो ओपन हो गया आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म, पंजीकरण फॉर्म। ये देखिए इंपॉर्टेंट बातें लिखी हुई है कि उम्मीदवार का नाम, माता का नाम, पिता का नाम कक्षा दसवीं के मार्कशीट से आपको लेना है। फिर यहाँ पर कोर्स का नाम ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया। फिर आपका नाम यहाँ पे भर देना है, middle name, last name, mother name, father name, mobile number, email, date of birth, बस ये भरते जाना है जो भी आपसे पूछा गया। इस प्रकार आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। फिर आपको इसी प्रकार फॉर्म भरना होगा, फिर आपको पेमेंट करना होगा, फिर फॉर्म का प्रिंट आउट निकलवा लेना है। इस प्रकार आप यूपी बीएस नर्सिंग का फॉर्म भर सकते हो और बहुत ही जल्द आपके एएनएम जीएनएम के भी फॉर्म आने वाले हैं। चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा तो हर अपडेट आपको मिलता रहेगा नर्सिंग से रिलेटेड।